तो एडिट करने वाले हैं आज फोटो 26 जनवरी रिपब्लिक डे। तो इस फोटो को नॉर्मल पिक हम शेयर कर लेते हैं अपने पिक्सार्ट एप्लीकेशन में। यहाँ से इस बैकग्राउंड को शेयर कर लेंगे पिक्सार्ट एप्लीकेशन। पिक्सार्ट एप्लीकेशन में आने के बाद हम यहाँ से ऐड फोटो पर आएँगे और अपने मॉडल पिक को ऐड कर लेंगे। यहाँ से इस पिक को पहले से मैं कट आउट करके रखा हूँ, तो इस पिक को ऐड कर लेता हूँ। इस पिक को यहाँ से बड़ा करके यहाँ से सेव कर लेता हूँ, यहाँ से डन कर लेता हूँ। डन कर लूँगा, फिर से ऐड पिक पर आएंगे। ऐड पिक पर आने के बाद इस झंडे वाले पिक को ले लेते हैं। यहाँ से झंडा वाला पिक को लेकर और इसे राइट एड पर आकर इसका राइट एड घुमा लेते हैं। यहाँ से घुमा लेते हैं इसे अपने साइज के हिसाब से इसे यहाँ पर रख लेते हैं। और यहाँ से रखने के बाद इरेज पर आएंगे और यहाँ से इरेज कर देंगे। तो जो मेरा पिक है वो लगेगा कि मैं हाथ में रखा हूँ। यहाँ से डन कर लेते हैं। फिर से डन करने के बाद ऐड पिक पर आ जाते हैं। ऐड फोटो पर यहाँ से आ जाते हैं। ऐड फोटो पर आने के बाद इसको ऐड कर लेते हैं। इस फिर से उसी बैकग्राउंड को ऐड कर लेंगे यहाँ से और बड़ा सा यहाँ से करके नीचे तक यहाँ से ला देते हूँ। फिर से ऐड इरेजर वाले ऑप्शन पर आकर इन्वर्ट करके यहाँ से इरेज कर देता हूँ। और इरेज करने के बाद यहाँ से अपने मॉडल पिक पर थोड़ा सा साइज छोटा करके हल्का सा इरेज कर देता हूँ। यहाँ से इरेज करने के बाद डन कर लेते हैं। यहाँ से सेव कर लेते हैं। अब डन कर लेते हैं इसको और फिर से ऐड पिक पर आ जाते हैं हम। ऐड यहाँ से फिर से मॉडल अपना ऐड कर लेते हैं जो ऐड करना है। तो यहाँ से ऐड कर लेते हैं रिपब्लिक डे 26 जनवरी। यहाँ से दोनों को ऐड करने के बाद इसको यहाँ से बारह का साइज करके यहाँ से नीचे की तरफ यहाँ से लेकर आ जाते हैं। और यहाँ से इस ब्लाइंड वाले ऑप्शन पर आकर इसके स्क्रीन पर रहने तक फिर से इस मॉडल पर क्लिक करके यहाँ पर जाते हैं। और यहाँ पर ले जाने के बाद फिर से ब्लाइंड वाले ऑप्शन पर आ जाते हैं यहाँ से। उसके बाद इसको डार्क कर देते हैं, यहाँ से डार्क कर देते हैं। अब डाउन कर देते हैं। डार्क करने के बाद यहाँ से फिर से ऐड फोटो पर आ जाते हैं। ऐड फोटो पर आने के बाद इस बैकग्राउंड को ऐड कर लेता हूँ। दोनों पिक ऐड करने के बाद इसे यहाँ से फिर से बड़ा करके फिर से ब्लाइंड वाले ऑप्शन पर यहाँ से आ जाते हैं और इसे स्क्रीन पर छोड़ देते हैं। फिर से इस पिक पर आते हैं और यहाँ से बड़ा करके बड़ा करने के बाद यहाँ से हम आ जाते हैं। फिर से ब्लाइंड वाले ऑप्शन पर आ जाएंगे। उसके बाद स्क्रीन पर करके इसे डाउन कर लेते हैं।